दोस्तों आज हम ओमान देश के बारे में बेहदी अमेजिंग फैक्ट्स जानेंगे ओमान का अफीशल नाम सल्तनत ओप ओमान है इस देश की राजधानी और सबसे बड़ा सहर मसकट सहर है ओमान का बोर्डर साओधी अरब, यमन और यूनाइटेड अरब अमीराथ से मिलता है अगर छेत्फल की बात करी जाए तो यह देश 3,9,500 स्क्वाइर किलो मिटर के एरिये में फैला हुआ है इस देश ने डेवलपमेंट के मामले में सबसे बड़े देशों को भी पीछे छोड़ दिया है दोस्तो आगे बढ़ने से पहले अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आए तो इसे एक लाइक करने के साथ साथ चैनल को सबस्क्राइब कर बेल आइकन जरूर दबा लें दोस्तो ओमान में चलने वाली करन्सी ओमानी रियाल है और एक ओमानी रियाल भारत ये रूपे में 111 रूपे के बराबर होती है साथ ही यह दुनिया की तीसरी सबसे महगी करन्सी है पहले और दूसरे नमबर पर कुयती दिनार और बहरीनी दिनार आती है 50 सालों तक काबुज बिन शैप सुल्तान ने ओमान की सल्तनत को दुनिया में एक खास पहचान दिलाई और इनका निदन 10 जनवरी 2020 में हुआ जिसके बाद अब ओमान के नए सुल्तान हैताम बिन तारिक है ये देश दुनिया का 25 वा और अरब देशों में 5 वा सबसे अमीर देश है साथ ही अगर इस देश की जन्शंक्या की बात करी जाए तो तो इस देश में लगबग 51 लाक लोग बसते हैं इनकी अमेरी का कारण दूसरे अमीरातों की तरह तेल नहीं है मचली खजूर और एगरी कल्चर प्रोडक्ट्स का एक्सपोर्ट और टूरीज्म इनकी एकोनोमी की सबसे बड़ा इस्सा है ओमान में पहले ध्रस्डे और फ्राइडे की छुट्टी होती थी पर हाली में होलिडे डेज को बदल कर फ्राइडे और सेटरडे कर दिया गया दोस्तों ओमान की हिस्ट्री काफी पुरानी है आकडों के मताबिक ये जगह पृत्वी की उनकुछ चुनिंदा जगहों में से एक है जहां पर बहुत पहले से इनसान बसा है यहां पर इनसान लगबग एक लाग छे हजार सालों से रह रहे हैं ओमान की जनता को सराब पीने के लिए लाइसेंस लेना पड़ता है टूरिस्ट और विजिटार्स, होटैल्स, रेस्टोरेंट्स और कलब्स जैसी जगह उपर सराब खरीद और पी सकते हैं ओमान में सराब पीने की कानूनन उम्र 21 साल लखी गई है दोस्तो अपने देश में पैंटरोल की कीमत से जनता बहुत परिसान रहती है पर ओमान में ऐसा बिलकुल नहीं है क्योंकि यहां पैंटरोल काफी ज़्यादा सस्ता है मात्र 37 रुपे में धाई लिटर पैंटरोल यहां लोगों को मिल जाता है इस देश में कोई पर्सनल टेक्स नहीं लिया जाता इसलिए यहां पर गाडिया खरीदना और आसान हो जाता है ओमान के हर नागरिक के पास खुद की कार और घर मोजूद है अगर किसी को अपने घर में सफेद रंग के अलावा दूसरा रंग करवाना हो तो इसके लिए पर्मिसन लेनी पड़ती है लेकिन वाहिट कलर बिना पर्मिसन के ही करवाया जा सकता है भारत के ओमान से काफी अच्छे रिष्टे हैं इसका अंदाजा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि हर साल भारतिय नेवी ओमान की नेवी को ट्रेंड करने के लिए ओमान जाती है और साल 2013 में इंडियन नेवी के बहुत सारे अपसर ओमान में 6 महीने तक रहे थे इसके अलावा ओमान के अधिकांस लोग अपना मेडिकल ट्रीटमेंट करवाने भारत ही आते हैं दोस्तों ओमान को दुनिया के सबसे सुरक्सित और पीसफूल देसों में किना जाता है यहां पर क्राइम रेट ना के बराबर ही है और ओमान में बेरोजगार लोगों को बहुत ज्यादा फायदा होता है अब आप सोच रहे होंगे भलक बेरोजगारी के कारण कौन सा फायदा मिलेगा तो हम आपको बता दे की ओमान की सरकार 220 रियाल बेरोजगारी बत्ता हर किसी को देती है जो 220 ओमानी रियाल भारत के लगबग 41,000 रुपे के बराबर बैठते हैं इसके अलावा यहां की सरकार उन्हें तीन सरकारी नोकरियां भी ढूंड कर देती है जिन में से कोई एक चुनकर वो व्यक्ति काम में लग सकता है ओमान घूमने के लिया आज से भी काफी सुन्दर देश है यहां पर 500 से भी अधिक किले मोजूद है यहां का मसीरा आईलेंड अपने सांदार बीचिज के साथ वाइल्ड लाइट के अद्बू द्रस्चे देता है ओमान के एक गाउ रास अल हर्ज में रास अल जिस एक जगह है जहां पर आप सेंकडो कच्छवे देख सकते हैं यह कच्छवे बीच के किनारे पर आकर धूम सेकते हैं जिने लोग समय मिलते ही देखने के लिए आते हैं इस जगह को टर्टल रिजर्व भी कहा जाता है इसके अलावा वहिबा सेंस या फिर सिर्किया सेंस भी देखने लायक जगह है और अगर आपको प्राचीन चीजे पसंद हैं तो ओमान का निजबा सेहर आपके दिमाग में बस जाएगा इस प्राचीन सेहर में निजबा किला भी मुझूद है जिसे बड़े से सिलेंडर टावर के साथ 17 वी स्ताबदी में बनाया गया था ओमान में यूटो बहुत सी सिटीज है पर सबसे परसिद राजधानी मसकट के साथ सलाला सहर, इजवा सहर, बर्खा सहर और बहाला है तो दोस्तों अगर आपको ओमान का हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे एक लाइक दे कर चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में दिख रहे बैल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आने वाली सारी वीडियो की नोटिफिकेशन्स आपको मिलती रहे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार